नमस्कार दोस्तों, जय माता दी सभी को। मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel market यात्रा में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंक निफ्टी कल 22 अप्रैल यानी कि सोमवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पे हमको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना ताकि काफी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। <clears throat> Last trading session में दोस्तों हम अवेलेबल नहीं थे और वीडियो भी नहीं बना पाया था, लेकिन अगर किसी ने प्रैक्टिस किया होगा तो बहुत अच्छा कल मार्केट ने मोमेंटम दिया। आज के प्राइस एक्शन को मैं आपको समझाऊंगा। देखिए अगर किसी ने 9:30 वाले सेटअप भी अप्लाई किया होगा तो बहुत अच्छा रिटेस्ट मिला और बहुत अच्छा मोमेंटम भी मिला, और बड़ी गैप डाउन के बाद, एक बड़ी गिरावट के बाद अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिली, जिसका किसी को यकीन ही नहीं था कि इतनी रिकवरी भी मार्केट कर जाएगी, क्योंकि शेयर जो स्टॉक थे वो बुरी तरह से पीटे हुए थे। और जब अक्सर स्टॉक के अंदर बिकवाली होती है तो इंडेक्स का रिकवर करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन ये बैंक निफ्टी ने और निफ्टी ने दोनों ने करके दिखाया लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। अब क्या दोस्तों ये रैली जारी रह सकती है वो डिस्कस कर लेते हैं, और कहां पे हमको एक डाउनसाइड वापस से अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। देखिए <clears throat> बैंक निफ्टी की दोस्तों क्लोजिंग आई है 47,574 पे, 47,500 राउंड लेवल है, साइकोलॉजिकल लेवल है, उसके ऊपर क्लोजिंग आई है। और निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों ने दोस्तों अपने सेलिंग एरिया में क्लोजिंग दी है, बिल्कुल सेलिंग एरिया में क्लोजिंग दी है। अच्छी बात यह है कि एक बार ये सेलिंग एरिया टेस्ट हो चुका है, दूसरी बार इसके पास जा रहा है प्राइस एक्शन बना के, तो एक अच्छा मोमेंटम हमको 48,300 48,250 तक दिख रहा है बैंक निफ्टी के अंदर, बल्कि इससे भी ऊपर आ सकता है। ये जो गैप है 48,600 के आसपास ये भी फिल हो सकता है, लेकिन हम इसमें ट्राई कब करेंगे। देखिए क्लोजिंग आई है 47,574 पे। अगर दोस्तों बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है ना तो 47,400 से लेके 47,600 के बीच में ये जो 200 पॉइंट है इसमें मत छेड़ना मार्केट को, क्योंकि यहाँ पे लास्ट स्विंग है और 600 पे सेलिंग एरिया है, यहाँ पे क्लोजिंग दी है। एक बात मैं आपको बता देता हूँ, अक्सर होता क्या है जब बैंक निफ्टी या निफ्टी कोई भी इंडेक्स अपने सेलिंग एरिया में क्लोजिंग दे देता है तो अगले दिन उसके गैप डाउन ओपन होने के चांस थोड़े से ज्यादा होते हैं, क्योंकि पेंडिंग ऑर्डर सारे एग्जीक्यूट नहीं हो पाते हैं। तो अगर बैंक निफ्टी फ्लैट खुले या हल्की फुल्की गैप डाउन खुले, थोड़ा सा इंतजार करेंगे। अगर गैप डाउन खुल के ये आज के हाई को ब्रेक कर रही है तो फिर हमको रीटेस्ट का इतना इंतजार करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये जो सेलिंग एरिया है ये दो बार टेस्ट हो जाएगा और तीसरी बार अगर ये ब्रेक करेगा तो बिना रीटेस्ट के ब्रेकआउट आने के बाद हल्की सी गैप डाउन खुली 47,600 620 के ऊपर अगर निकलती है बैंक निफ्टी तो हम 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के 1:2 1:3 टारगेट के लिए इस रैली को कंटिन्यू कर सकते हैं, कंटिन्यू रैली हो सकती है और 300-400 पॉइंट की हमको रैली देखने को मिल सकती है। <clears throat> थोड़ी सी दिक्कत दोस्तों कहां पे आने वाली है, थोड़ी सी दिक्कत आने वाली है पूरे 48,000 के लेवल पे, बल्कि मैं इस रेजिस्टेंस को घटा के 48,000 पे कर रहा हूं क्योंकि ये एक बहुत बड़ा राउंड लेवल है और बहुत बड़ा साइकोलॉजिकल लेवल है। और जब राउंड लेवल इतना बड़ा होता है ना तो ऑप्शन चेन में वहां पे बहुत ज़्यादा आपको कॉल पुट राइटिंग देखने को मिलती है, जो कि अक्सर मार्केट को नीचे धकेल देती है। अब 48,000 तक तो भाई क्लियर कट स्पेस है, क्योंकि ये जो गैप डाउन लगा था इसका सेलिंग एरिया यहाँ पे टेस्ट हो चुका है और जो यहाँ से गिरावट आई थी इसका सेलिंग एरिया यहाँ पे टेस्ट हो चुका है। तो 48,000 तक तो 47,600 650 के ऊपर निकलने के बाद 48,000 का टारगेट तो हमको क्लियर कट दिख रहा है। यहाँ तक तो डोर ओपन है, बैंक निफ्टी में मोमेंटम आना चाहिए। लेकिन ध्यान रखिएगा, गैप डाउन खुल के ब्रेकआउट देती है तो हम रिटेस्ट का इतना इंतजार नहीं करेंगे, हम कॉल साइड प्लान कर सकते हैं। लेकिन अगर बैंक निफ्टी फ्लैट खुलती है ना, इसी किसी रेंज में फ्लैट खुल के अगर ब्रेकआउट देती है आज के हाई यानी लास्ट ट्रेडिंग सेशन के हाई का, जो कि 47,650-60 के आसपास है, अगर इसके ऊपर ब्रेक होती तो ऊपर 200 दिन का मूविंग एवरेज है, इसको थोड़ा सा हल्का सा टच करके एक रिटेस्ट कर सकती है मार्केट। देखिए ध्यान से समझिएगा भाई बात को, अगर आप लास्ट ट्रेडिंग सेशन को ध्यान से देखोगे तो प्राइस एक्शन देखिए कितना अच्छा बना है। आप स्विंग कैलकुलेट कीजिएगा कितने बने हैं, बहुत अच्छा प्राइस एक्शन बना है। 1 2 3 4 स्विंग बना के मार्केट ने इतनी अच्छी खासी रैली दी है। तो एक स्विंग हमको यहाँ पे अगर ऐसा देखने को मिल जाता है तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी हमारे पास। ब्रेकआउट आए, फ्लैट खुलने के बाद ब्रेकआउट आए, हल्का सा अगर रिटेस्ट होता है तो 50-60 पॉइंट का है। फिर स्विंग के नीचे मैं स्टॉप लॉस डाल के 48,000 के टारगेट के लिए मैं कॉल साइड प्लान कर सकता हूँ। मेरे ख्याल से 60 या 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस हो जाएगा और 1:2 हमको टारगेट आराम से मिल सकता है। बात आती है दोस्तों पुट साइड कब प्लान कर सकते हैं। <clears throat> ध्यान से सुनिएगा भाई, पुट साइड में इतनी जब रैली आती है ना तो पुट साइड अक्सर ट्रैप कर देते हैं, क्योंकि बड़ी जब कैंडल बनती है ना, मैं आपको कई बार समझाता आया हूं, जब एक दिन की कैंडल बड़ी बन जाती है ग्रीन कलर की या रेड कलर की, तो उसमें बहुत सारे बीच बीच में सेलिंग एरिया होते हैं। तो हमारे पास आसानी इसलिए होगी क्योंकि स्विंग अच्छे बने हैं। अब आप यहाँ पे देखिए 47,400 पे एक स्विंग बना है, यहीं पे 47,350 के आसपास 50 दिन का मूविंग एवरेज है। तो किसी भी सिचुएशन में चाहे बैंक निफ्टी फ्लैट खुले गैप डाउन खुले, अगर ये 47,350 के नीचे निकल के इस तरीके का कोई प्राइस एक्शन बना देती है तो अगला टारगेट हमारा क्या होगा, 47,000 का होगा। और यही हमारा फ्रेश बाइंग एरिया है और यही हमारा इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है फिलहाल के लिए, क्योंकि साइकोलॉजिकल लेवल भी है और प्राइस एक्शन भी हमको यहाँ पे बनता हुआ दिख रहा है। बस एक चीज याद रखिएगा, जिस तरीके से मार्केट ऊपर गई है अगर इसी तरीके से मार्केट नीचे आएगी तो हमको देखो ऐसा पैटर्न दिखेगा, इस तरीके का हमको एक पैटर्न दिखेगा, या तो हेड एंड शोल्डर बोल दीजिए या फिर आप इसको Double top bottom बोल, डबल टॉप पैटर्न बोल सकते हो, या फिर एम पैटर्न भी बहुत सारे लोग बोल देते हैं, इस तरीके से एम पैटर्न बोल देते हैं। कोई भी पैटर्न बन सकता है, लेकिन पैटर्न जरूर बनने देना। ऐसा नहीं है कि गैप डाउन खुली और सीधा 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 गिर रही है तो काम मत कीजिएगा, ट्रैप हो जाएगा। कहीं से भी मार्केट रिकवर कर सकती है, 47,000 से भी रिकवर कर सकती है, 47,350 के आसपास से भी रिकवर कर सकती है। और मैं एक सपोर्ट जोन दोस्तों लगा भी देता हूँ, एक मिनट रुकिएगा। पूरे 47,000, 46,967, यहाँ के आसपास एक सपोर्ट एरिया, एक बाउंस बैक एरिया बैंक निफ्टी के अंदर बना है। तो ये चीज़ याद रखना, अगर बैंक निफ्टी फ्लैट खुले, गैप डाउन खुले, 47,400 के नीचे निकल गई, ऐसा स्विंग बना देती है जैसा ये ऊपर जाते हुए बनाया था, तो हम स्विंग के ऊपर या फिर 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के 47,000 के टारगेट के लिए पुट साइड प्लान कर सकते हैं। मेरे ख्याल से इसमें भी 50 या 60 पॉइंट का ही एसएल डलेगा और 1:2 1:3 हमको टारगेट मिल सकता है। बात आती है भाई गैप अप और गैप डाउन की। बड़ा गैप अप और गैप डाउन, छोटे गैप अप गैप डाउन में तो यही स्ट्रेटजी, यही सेटअप रहेगा। अगर बड़ा गैप अप खुल जाती है ना, मान लीजिए सीधा 47,800 के आसपास खुल गई, तो फिर आप देखिए स्पेस नहीं बचेगा हमारे पास, क्योंकि 48,000 साइकोलॉजिकल लेवल है और एक हल्का सा सेलिंग एरिया भी आपको दिख रहा होगा, क्योंकि यहाँ से मार्केट में गिरावट हुई थी, फिर गैप डाउन लगा था और एक राउंड लेवल भी है। तो अगर 800 पे खुल गई तो भाई सीधी सी बात है, अगर 800 900 इस रेंज में खुल गई तो फिर इसी में घूमती रह जाएगी, जब तक इसके अंदर घूमेगी हम काम नहीं करेंगे। लेकिन अगर दोस्तों 800 के या 700 के ऊपर यहाँ इस रेंज में खुल के 200 दिन के मूविंग एवरेज के आसपास थोड़ा सा नीचे आना शुरू होती है, तो ये जो गैप फिल होगा ना, यहाँ पे आते ही अगर कोई बुलिश कैंडल बना दी तो वापस हमको 48,000 का टारगेट देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल बनती है, यहाँ पे फिर कोई डब्ल्यू पैटर्न बनता है, तो हम दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के जैसे ही बुलिश कैंडल का हाई ब्रेक हो या फिर डब्ल्यू पैटर्न का हाई ब्रेक होता है, चाहे 5 मिनट में बन जाए, हम वापस से 48,000 के टारगेट के लिए कॉल साइड यानी कि रिकवरी प्लान कर सकते हैं। दूसरा दोस्तों ऑप्शन ये है कि 47,900 के आसपास इस रेंज में खुले, थोड़ा सा समय बिताए और 48,000 के ऊपर अगर निकल जाती है इंट्राडे में, तो फिर 48,000 के ऊपर ही हम प्लान करेंगे 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के। टारगेट थोड़ा सा छोटा हो जाएगा क्योंकि मोमेंटम ऑलरेडी जा चुका होगा। टारगेट हमारा 48,200 48,300 ये हो जाएगा और एक स्विंग बनते ही 48,000 के ऊपर अगर कोई स्विंग बनता है तो एक अच्छा मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है। 48,000 के आसपास मान लीजिए आपने अगर यहाँ पे एंट्री की है, यहाँ पे एंट्री की है, तो एक बार 48,000 के आसपास जाने के बाद प्रॉफिट बुक जरूर कर लेना, क्योंकि ये सेलिंग एरिया है, पहली बार इसको टच करेगी तो मार्केट वापस नीचे आ सकती है। इस पॉइंट को लिख लेना या फिर भाई चार्ट में मार्क कर लेना, क्योंकि बहुत सारे लोग प्रॉफिट बुक करने से चूक जाते हैं। अगर गैप डाउन की दोस्तों मैं बात करूं, अगर सीधा गैप डाउन ओपन होती है 47,200 250 इस रेंज में, तो एक फटाक से हमको 47,000 तक का टारगेट देखने को मिल सकता है। एक नेगेटिव कैंडल हम फाइंड आउट करेंगे, 15 मिनट की अगर पहली कैंडल नेगेटिव बनती है, फिर उसका अगर लो ब्रेक होता है, स्विंग बनता है, तो दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के हम 47,000 तक के टारगेट के लिए पुट साइड प्लान कर सकते हैं। और हाँ, अगर दोपहर पहले भाई 47,000 टच कर दिया ना नीचे आके, और यहाँ पे अगर कोई कंसोलिडेशन हो गया या फिर डब्ल्यू पैटर्न बन गया, तो मार्केट यहाँ से रिकवर करने के हाई चांस है। फिर हमको दोनों साइड मौके मिल सकते हैं, यहाँ से हम रिकवरी भी प्लान कर सकते हैं। ठीक है, चलिए निफ्टी को देखते हैं। अब निफ्टी की क्लोजिंग देखिए, निफ्टी की क्लोजिंग भी जहां से ब्रेकडाउन हुआ था ना, और ये सेलिंग एरिया था, ये वाला सेलिंग एरिया जो कि 22,160-70 के आसपास था, यहीं पे निफ्टी ने कंसोलिडेशन करके थोड़ा सा समय बिता के क्लोजिंग दी है। अब निफ्टी में जो फ्रेश सेलिंग एरिया है वो है भाई 22,290 पे, और 22,290 से लेके 22,310 तक ये सेलिंग एरिया निफ्टी के अंदर बना हुआ है। और भाई इसको इग्नोर मत करना, क्योंकि ये पहली बार टेस्ट हो सकता है और ये मार्केट को नीचे फेंक सकता है। बड़ा अच्छा सेलिंग प्रेशर यहाँ से ट्रिगर हुआ था और यहाँ पे 200 दिन का मूविंग एवरेज भी इसी सेलिंग एरिया में। लेकिन अगर निफ्टी दोस्तों फ्लैट खुलती है, फ्लैट खुलने के बाद अगर ये 22,200 के ऊपर निकलती है तो एक 200-300 तक का हमको मोमेंटम मिल सकता है। 15-20 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं कॉल साइड प्लान करूंगा 1:2 1:2 टारगेट 1:3 टारगेट के लिए। पुट साइड दोस्तों मैं तब प्लान करूंगा जब ये वाला जोन ब्रेक हो जाएगा। अगर मैं इस जोन की बात करूं, मैं यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी मार्क कर देता हूं, ये वाला जोन जो कि 22,050 के आसपास है, क्योंकि इसके बीच में तो भाई आप देखिए यहाँ पे स्विंग है, फिर थोड़ा सा नीचे 50 दिन का मूविंग एवरेज है, कहीं से भी मार्केट रिकवर कर सकती है। और ये हमारे लिए अपॉर्चुनिटी कब होगी, निफ्टी फ्लैट खुले थोड़ा सा नीचे आना शुरू हो जाए, या फिर निफ्टी गैप डाउन खुले थोड़ा सा नीचे आना शुरू हो जाए, और कहीं ना कहीं 22,050 से लेके 22,100 के बीच में यहां से अगर वापस ऊपर निकलना शुरू करती है और ब्रेकआउट देती है 22,180 के लेवल का, यानी कि आज के इस हाई का, तो एक शार्प मोमेंटम हमको अपसाइड देखने को मिल सकता है। यानी कि हम यहां से पुट साइड प्लान नहीं करेंगे, अगर नीचे आती है तो हम यहां से वेट करेंगे कब ये हमारे बाउंस बैक एरिया यानी कि 22,050 से लेके 100 के बीच में आके कोई साइन देती है कॉल साइड जाने का, यानी कि कोई साइन देती है बुलिश कैंडल बनाने का, या फिर यहाँ से थोड़ा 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 रिकवर करना शुरू करती है। तो यहाँ पे हम दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के, जो कि बहुत छोटा होगा 15-20 पॉइंट का, और वापस से हम 22,280 22,300 इस टारगेट के लिए कॉल साइड प्लान कर सकते हैं। अब पुट साइड दोस्तों कब जा सकते हैं, गैप डाउन खुल जाए 22,050 के आसपास गैप डाउन खुली और फिर 22,020 30 इसके नीचे निकल के इस तरीके का कोई स्विंग बना देती है। इन पॉइंट को याद रखना भाई, ये जो रेड कलर के आपको कैंडल दिख रहे हैं ना, ये वाली, इसके नीचे यानी कि 22,000 के नीचे गैप डाउन खुले 22,000 के आसपास, या तो समय बिता के ब्रेकआउट दे दे या ब्रेकडाउन दे दे सॉरी, या फिर यहाँ पे आके कोई स्विंग बना के ब्रेकडाउन दे दे। किसी भी सिचुएशन में हमको 21,900 तक का टारगेट देखने को मिल सकता है। 15-20 पॉइंट का दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के मैं यहाँ पे ही पुट साइड प्लान करूंगा, चाहे वो गैप डाउन खुले चाहे वो फ्लैट खुल के डाउन साइड आए।
गैप अप अगर दोस्तों खुलती है तो थोड़ा सा रिस्की माहौल हो जाएगा फिर तो भाई। हम मान लीजिए गैप अप खुली 22,250 के आसपास, एक बुलिश कैंडल अगर बनाती है और फिर 22,300 के ऊपर निकल के यहाँ पे अगर कोई स्विंग बनाती है तो अगला टारगेट मैं आपको बता देता हूँ, अगला टारगेट हमको 22,400 का भी देखने को मिल सकता है, यानी कि 100 पॉइंट का हमको मोमेंटम देखने को मिल सकता है। बस ये चीज़ याद रखना, हल्की फुल्की अगर गैप अप खुल जाए तो थोड़ा सा इंतजार करना, गैप फिल करके वापस दिन का हाई ब्रेक करे तो यही टारगेट होगा। कॉल साइड प्लान कर सकते हैं दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के। इसके बिल्कुल मिडल में खुल जाती है तो फिर भाई मार्केट इस रेंज में फंस सकती है, फिर हम इंतजार करेंगे कभी ये 22,300 के ऊपर निकल के स्विंग बनाए तभी हम कॉल साइड प्लान करेंगे। क्योंकि गैप अप अगर दोस्तों किसी भी सिचुएशन में खुल गई ना तो फिर भाई नीचे का प्लान हम कैसे कर सकते हैं, ये भी सपोर्ट हो जाएगा, ये भी सपोर्ट हो जाएगा, ट्रैप कर सकती है। हाँ, अगर सीधा सेलिंग एरिया के आसपास खुलती है 2280 से 300 के बीच में, तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है और 100 पॉइंट हमको डाउन साइड मिल सकते हैं। 22,180 22,200 तक के खड़ी खड़ी मार्केट एकदम से यहाँ तक नीचे आ सकती है, क्योंकि इस सेलिंग एरिया में जो पेंडिंग ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट हो जाएंगे और ये मार्केट को शुरुआत में नीचे फेंक सकते हैं, क्योंकि एक बार भी टेस्ट नहीं हुआ है। हालांकि मैं डेटा आपको अपडेट करूंगा TELEGRAM पे। घर में दोस्तों कुछ फंक्शन है अगले 8-10 दिन में, 15-20 दिन में, और बैच के ख़त्म होने के 4-5 दिन बचे हैं, तो उसके बाद कुछ लोगों को फैमिली ग्रुप में ऐड कर चुका हूं और कुछ लोगों को अभी मैसेज डालना शुरू करूंगा जिस जिसने भी अकाउंट ओपन किया है। तो बहुत सारे लोग इंतजार में थे इसके, तो थोड़ा सा व्यस्त चल रहा हूँ। जैसे ही फ्री होता हूँ सबको ऐड कर दिया जाएगा, किसी को भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं भाई, हम कहीं भागे नहीं जा रहे हैं। और इसी वजह से आपको TELEGRAM पे थोड़े से कम अपडेट देखने को मिल सकते हैं, लेकिन मैं आपको डेली डेटा वगैरह बहुत सारी चीज़ें मैं अपडेट करता रहूँगा कि डेटा पॉजिटिव बन गया, नेगेटिव बन गया, कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है। स्टडी पोस्ट बनती है तो मैं स्टडी भी पोस्ट करने की कोशिश करूँगा ताकि पेपर ट्रेड करके लोग थोड़ा सा प्रैक्टिस कर सके। तो आप TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस TELEGRAM ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। जैसे मैंने ये स्टडी पोस्ट की थी या फिर डेटा देखे बताता रहता हूँ, सुबह का व्यू देता हूँ, जो भी मेरे से लाइव मार्केट में बन पड़ता है वो पोस्ट करने की कोशिश करता हूँ ताकि कुछ लोगों को थोड़ी सी हेल्प मिल जाए। जो मेरा पर्सनल व्यू है तो आप ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन भाई इस TELEGRAM ग्रुप को ना ज्वाइन करना वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से ही, क्योंकि इसी लोगों से इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिले हैं, बने हुए हैं, उनके सब्सक्राइबर आपको हमसे 3-4 गुना ज़्यादा दिख जाएंगे, लेकिन वो फेक सब्सक्राइबर है, बोट सब्सक्राइबर है। उनकी पोस्ट पर आपको ऐसे व्यूज़ नहीं मिलेंगे 52,000, 57,000, 53,000, 40,000, क्योंकि वो बोट सब्सक्राइबर है ना। तो भाई देखिए मेरा कोई पेड ग्रुप है ना, मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है ना, मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ। और लोगों ने मेरे नाम से इंस्टाग्राम पे भी बहुत सारी प्रोफाइल बना रखे, तो इंस्टाग्राम पे मैं किसी को मैसेज पर्सनल नहीं करता हूँ। प्लीज़ मेरे नाम से एक फूटी कौड़ी किसी को न दें कॉल टिप्स के लिए, ठीक है। मैं नहीं लेता हूँ भाई किसी से भी कॉल टिप्स के पैसे, ना ही मैं कॉल टिप्स देता हूँ। प्लीज़ भाई रिक्वेस्ट है, अपने आप को लूटने से बचाएं, ठीक है। बाकी डेटा मैं आपको TELEGRAM पे अपडेट करने की पूरी कोशिश करूंगा। चलिए ऑप्शन चेन को देखते हैं। निफ्टी का ऑप्शन चेन है, स्पॉट प्राइस 22,150 है। अब आप देखिएगा 22,100 पे इतना ओपन इंटरेस्ट नहीं है, तेजड़िए इतने इंटरेस्टेड नहीं है 22,100 पे, 54,000 है केवल, और 50,000 बैठे हैं मंदड़िए। तो सपोर्ट कहाँ पे दिख रहा है? पूरे 22,000 पे, जो कि हमको चार्ट में देखने को मिला। 1,56,000 का ओपन इंटरेस्ट है तेजड़ियों का, यानी कि बाउंस बैक लेवल है 22,000। और रेजिस्टेंस देखोगे तो 22,200 है, 95,000 का ओपन इंटरेस्ट मंदड़ियों का है। और अगला जो हमारा टारगेट होगा 300 का होगा। अगर गैप अप खुल के 300 ब्रेक कर दिया तो फिर अगला टारगेट 400 का हो जाएगा, क्योंकि बीच में जो 50 की स्ट्राइक प्राइस है उन पे हमको इतना ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट दिख नहीं रहा है। और अगर दोस्तों 22,100 के नीचे जाना शुरू होगी तो 22,000 तक का हमको टारगेट देखने को मिल सकता है, और यहाँ पे फिर हमको मोमेंटम देखने को, वापस रिकवरी देखने को मिल सकती है। अगर गैप डाउन बड़ा हो जाती है 22,050 के आसपास, फिर हो सकता है ये लोग यहाँ पे डर जाएं, थोड़ा सा भागना शुरू कर दें और मार्केट में थोड़ी सी और गिरावट हमको देखने को मिल सकती है। और अगर 22,200 के ऊपर निकले, कोई स्विंग बन गया तो भाई 300 तक का तो क्लियर कट टारगेट हमको निफ्टी में दिख रहा है। इसको भी हम ऑप्शन चैन कोई भी हो हम 10 बजे के बाद देखते हैं। निफ्टी बैंक निफ्टी 10 बजे से पहले ऑप्शन चैन हम नहीं देखेंगे, उसके बाद ही मैं डेटा पोस्ट करने की कोशिश करता हूं, क्योंकि पहला जो एक घंटा होता है मार्केट वो दूसरे डेटा होता है पॉजिटिव नेगेटिव, लेकिन एक घंटे के बाद डेटा अपनी मार्केट खुद बना लेती है, जो कि मैं आपको अपडेट भी करता हूँ। ठीक है, बैंक निफ्टी देखिए 47,500 पे 1,08,000 बैठे हैं तेजड़िए, 1,09,000 मंदड़िए बैठे हैं। बताओ भाई, ये इंदा मनी राइट करके गई, इनको देखो कितना कॉन्फिडेंस है मंदी वालों को इतनी अच्छी रिकवरी के बाद भी। तो भाई अगर 22,000 फ्लैट खुलती है, 500 के ऊपर खुलती है, 22,600 700 इसके ऊपर निकले, कोई स्विंग बनाना शुरू कर देती है, तो ये लोग जो इतने कॉन्फिडेंट हुए बैठे हैं ये निकलना शुरू करेंगे, शॉर्ट कवरिंग मार्केट में आ सकती है। और अगला टारगेट हमको 48,000, जो कि 1,82,000 इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, साइकोलॉजिकल लेवल है, यहाँ तक मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है। जब तक 47,000, भाई मैं 22,000 बोल गया शायद, माफ़ कीजिएगा, 47,500 600 के ऊपर निकलना शुरू करती है तो 48,000 का टारगेट, और 47,400 के नीचे अगर निकलना शुरू होती है तो फिर ये लोग ट्रैप हो जाएंगे। अगला सपोर्ट हमको सीधा 47,000 पे दिख रहा है, 1,70,000 का ओपन इंटरेस्ट। अब ये कितना बदलता है कितना नहीं बदलता है, किस साइड डेटा करवट बैठता है, आपको अपडेट करने की मैं टेलीग्राम पे पूरी कोशिश करूंगा, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो आज का यहीं तक था, आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। माफ़ कीजिएगा कुछ दिन से, 2-3 दिन से वीडियो नहीं आई थी, उसके पीछे का कुछ कारण था, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। आगे हम रेगुलर कर लेंगे, बस थोड़े से दिन के बीच में और छुट्टियाँ पड़ेंगी भाई, क्योंकि घर में फंक्शन है। तो thank you so much भाई वीडियो देखने के लिए। अगर अच्छी लगे तो लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, ताकि जरूरतमंद लोगों तक वीडियो आसानी से पहुंच जाए। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।